Welcome to gkwithrk। Friends, ये रिवाइज Revise your self का ये पार्ट टू है। यदि आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो इस वीडियो के अंत में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके देख सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हमने टोटल बीस General science के क्वेश्चन लिए हुए हैं। आप बीस में से कितना का सही आंसर आप दे पाते हैं, आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके इसका आंसर दे सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लें, क्योंकि मैं इसी चैनल पर कोई भी यदि vacancy निकलती है सेंट्रल या state government की तो उसका वीडियो मैं सबसे पहले आप तक पहुंचाता हूं और इस तरह का जीएस इस तरह जीएस का वीडियो मैं अपलोड करते रहता हूं, तो हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पहला। क्वेश्चन है कि वायुमंडल में किस गैस की उपस्थिति के कारण वरुण ग्रह हरा प्रतीत होता है, यानी कि वायुमंडल में कौन सी गैस है जिसके कारण वरुण ग्रह जो है सो हरा प्रतीत होता है। दोस्तों, इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, मीथेन। मीथेन की वजह से वरुण ग्रह जो है सो हरा प्रतीत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ग्लूकोज के एक अणु द्वारा इक्कीस कैलोरी ऊर्जा किस क्रिया के द्वारा उत्पन्न होता है, यानी कि किस क्रिया के द्वारा होता है। तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, अनॉक्सी श्वसन के द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर तीन है, मानव चेहरा कितने हड्डियों का बना होता है, यानी कि मानव जो मानव का जो चेहरा है वो कितने हड्डियों से मिलकर बना है। तो दोस्तों, इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, मानव चेहरा जो है चौदह हड्डियों से मिलकर बना होता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लाल रक्त कण की जीवन अवधि कितनी होती है, यानी कि लाल रक्त कण जो है आरबीसी, उसका जीवन अवधि कितना होती है। तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा एक सौ बीस दिन। लाल रक्त कण की जीवन अवधि एक सौ बीस दिन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री घोड़ा किसका उदाहरण है, यानी कि समुद्री घोड़ा जो है वो किसका उदाहरण है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, मत्स्य वर्ग का। दोस्तों नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छः, खाना ना चिपकने वाले बर्तनों में किसका एक पतली परत होती है, यानी कि खाना ना चिपकने वाले बर्तनों में किस चीज़ का एक पतली परत चढ़ाया जाता है जिससे खाना नहीं चिपकता है। तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा option B, Teflon. Next question है, लौह अयस्क की सबसे उत्तम किस्म कौन सी है, यानी कि लौह अयस्क जो है उसका सबसे उत्तम किस्म कौन सी है। तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा मैग्नेटाइट। मैग्नेटाइट जो है लौह अयस्क का सबसे अच्छी किस्म होती है। नेक्स्ट है, पृथ्वी से हमें चंद्रमा कितने प्रतिशत भाग देख पाते हैं, यानी कि पृथ्वी से जो चंद्रमा का हम कितने प्रतिशत भाग देख पाते हैं। तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, 59% हम लोग देख पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खट्टा दूध में उपस्थित होता है, यानी कि जो खट्टा दूध होता है उसमें क्या उपस्थित रहता है। तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, लैक्टिक अम्ल उपस्थित होता है। नेक्स्ट है, रॉकेट में प्रयुक्त ईंधन कहलाता है, यानी कि रॉकेट में जो ईंधन प्रयुक्त होता है वो क्या कहलाता है। तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, नोदक। नोदक कहलाता है रॉकेट में जो ईंधन प्रयुक्त होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीमेंट का जमना कैसी प्रतिक्रिया, उसकी प्रतिक्रिया कौन सी क्या कहलाती है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, ऊष्माक्षेपी प्रतिक्रिया के द्वारा जो सीमेंट जम जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी जब जमकर बर्फ बन जाता है तो उसका आयतन क्या होगा? यानी कि कोई पानी जो है यदि जमकर यदि बर्फ बन जाता है तो उसका आयतन क्या होगा? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब को भरने में प्रयोग किया जाता है, यानी कि विद्युत बल्ब जो है उसको भरने में किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑर्गन, यानी कि विद्युत बल्ब आप लोग देखे ही होंगे, अब देखें क्या मतलब सबके पास होगा, सभी सभी लोगों ने इसको देखा है। तो इसमें जो है सो कौन सी गैस या भरा रहता है, तो इसका हो जाएगा आपका ऑर्गन। नेक्स्ट है आपका, निम्न में से वायरस द्वारा कौन सा रोग फैलता है, यानी कि इनमें से कौन सी बीमारी है जो वायरस के द्वारा फैलता है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, पोलियो। क्या हो जाएगा? चौदह का ऑप्शन नंबर डी सही है, पोलियो से। नेक्स्ट है, सिल्वर का काला धब्बा किसके कारण उत्पन्न होता है? यानी कि सिल्वर जो है उस पर काला धब्बा जो हो जाता है वो किसके कारण उत्पन्न होता है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, सल्फाइड, सल्फाइड के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का क्या उपयोग है? यानी कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग क्या होता है, किस चीज़ में इसका उपयोग किया जाता है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, क्या हो जाएगा? सभी में, यानी कि शल्य चिकित्सा में, सांचा बनाने में, मूर्तियां बनाने में। आपको पता होगा दोस्तों कि यदि किसी व्यक्ति का यदि हड्डी टूट जाता है तो प्लास्टर ऑफ पेरिस से ही उसका, प्लास्टर ऑफ पेरिस का उसका लेप लगा के उसको क्या होता है कि ठीक किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग कि पृथ्वी के ध्रुव की ओर वस्तु का भार, यानी कि पृथ्वी के ध्रुव की ओर वस्तु का भार क्या होगा? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निमोनिया रोग से प्रभावित होने वाला शरीर का भाग है, यानी कि निमोनिया जो रोग होता है वो उससे शरीर का कौन सा भाग प्रभावित होता है? तो दोस्तों इसे ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा, छाती जो है सो प्रभावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, शुष्क बर्फ है, यानी कि शुष्क जो है, यानी कि शुष्क बर्फ जो है वो क्या है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड होता है शुष्क बर्फ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध से क्रीम कौन से बल के कारण अलग होता है? यानी कि दूध से जो क्रीम अलग हो जाता है वो कौन सी बल के कारण अलग हो जाता है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। क्या? ऑप्शन सी, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के द्वारा दूध दूध से जो है क्रीम अलग हो जाता है। तो दोस्तों ये इसका दूसरा पार्ट था, तीसरा पार्ट भी आप यदि देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को subscribe जरूर कर लें। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करें। Thanks for watching.